नमस्कार दोस्तों, पंजाब कांग्रेस के बीच चल रही खिटपिट किसी से भी छिपी नहीं है। जब से नवजोत सिंह सिद्धू ने अमरिंदर सिंह के काम करने के तरीकों पर शिकायत की है, तब से पंजाब कांग्रेस में खलबली सी मच गई है। सिद्धू ने जी भरकर अपनी भड़ास निकाली है। कांग्रेस लंबे समय से इस मामले को दबाती नजर आई। यहां तक कि जब सिद्धू के राहुल गांधी और प्रियंका गांधी से मिलने की खबर आई तो राहुल इस खबर को लेकर थोड़े कंफ्यूज नजर आए, पर सिद्धू कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मिलकर ही माने हैं। और इनकी इस मुलाकात का असर ये है कि कांग्रेस ने नवजोत सिंह सिद्धू को पंजाब कांग्रेस का नया चीफ घोषित कर दिया है। इस मुलाकात में सोनिया गांधी के साथ प्रदेश प्रभारी हरीश रावत भी शामिल थे। इसी मुलाकात के बाद हरीश रावत ने बयान दिया था कि अब से नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं। हरीश रावत की इस घोषणा के बाद से सिद्धू अमरिंदर सिंह के बीच दरार और भी गहरी गई और इसी वजह से हरीश रावत अपने बयान से पलट गए हैं और उनका कहना है कि उन्होंने सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष कभी भी नहीं कहा। हालांकि सिद्धू को अध्यक्ष बनाने का फैसला अमरिंदर और सिद्धू के बीच सुलह कराने के इरादे से लिया गया था, पर यह तरकीब उल्टी पड़ गई और इस फैसले के बाद से सिद्धू और अमरिंदर सिंह ने अपने अपने करीबी नेताओं के साथ बैठक की। इन बातों का नतीजा ये हुआ कि हरीश रावत को मीडिया में आकर अपने बयान पर सफाई देनी पड़ी और कहा कि पंजाब कांग्रेस का के अध्यक्ष बनेंगे सिद्धू, पर अमरिंदर सिंह अभी भी कैप्टन बने रहेंगे। वहीं अमरिंदर सिंह ने कांग्रेस आलाकमान को साफ कर दिया है कि वह सिद्धू से तब तक नहीं मिलेंगे जब तक सिद्धू अमरिंदर से सार्वजनिक रूप से माफी नहीं मांग लेते। कांग्रेस की चिंता और बढ़ गई है क्योंकि करीब छह महीनों में विधानसभा चुनाव हैं और इन दोनों नेताओं का एक साथ काम करना बेहद ही मुश्किल दिखाई पड़ रहा है। फिलहाल तो पंजाब कांग्रेस दो भागों में बंट गया है। कुछ है जो सिद्धू को पसंद करते हैं तो कुछ अमरिंदर की सपोर्ट में आ गए हैं और कुछ लोगों का कहना है ये भी है कि सिद्धू की शिकायत में बेशक दम है पर समय ठीक नहीं। इस तरह का कलह कांग्रेस को भारी नुकसान पहुंचा सकता है। कांग्रेस किस तरह इसे संभालती है, ये देखना बेहद ही दिलचस्प होगा। आज की न्यूज़ में बस इतना ही, बने रहे मेरे साथ।